सूपर स्ट्राइकर्स ने दो बोल कर लिये हैं और गोली मोग कबसे बिना तुछ की यही खड़ा है नकामा अभी सूपर स्ट्राइकर्स के इलाखे में है इसमें कोई बड़ी बात नहीं है ब्रेंडा वहां ब्लॉक है पर अगर उसने टैकल को नहीं समाला तो पैनल ने पकी है उसके लिए कोई बड़ी बात नहीं है ब्लॉक सूपर लीग का सबसे इमानदार टैकलर है बहुत मजा आया सब ध्यान से सुनो पता चला है रोबोटिक्स इनफट बॉल एक्जिबिशन अगले हफ़ते होने वाला है प्रोफेसर और हमने सोचा कि इस साल हम कुछ खास करें इसलिए मैंने बनाया है एक रोबोट तुम में से किसी का जरूर जोका होगा उससे अच्छा रोबोट डास कोई नहीं कर सकता वो मेरा ही होगा जब महान फाइटर यहां है तो किसी और का रोबोट भला क्यों बने लोबोट ए लोबोट बूफेस्ट रुबमाग्αιे से लुड़ का रेटर इसलिए금 우ला घ्हाँं मारा हो क्यों आ.? लोबोट बना हिसा ले版 है? प्राइब ऱिना कि एर वेडतन तुम्तुम मैं। आपकलो niewिल्सक्राइब है आपकलो धिन अवाईगों और व्यान सोप्टार्प्राइब अच्छार्प्राइब कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कि दो मुझे चाहिए तुम्हारे कपडे तुम्हारे जूते तुम्हारी सारी चीजें टोनी आप इस टिन के डिबे को हमारे साथ क्यों लाए हो क्योंकि एक यही है चिप टी चकरसन जो मुझे एक इनाम जिताने वाला है मतलब गेम सुपा स्ट्राइकास के साथ चिप और तुम सब में एक और अलग बात यह है कि यह वाकिय में चीज़ें सीख सकता है मुवी स्टार को कापी करो मुझे चाहिए तुम्हारे कपड़े, तुम्हारे चूते, तुम्हारी सारी चीज़ें मैं कुछ समझा नहीं टोनी यह मुझे जिताएगा रोबोलिक्स इन फुटबॉल एक्जिबिट में इनाम आयन टैंक अपने आप में ही अच्छे रोबोट्स है और रोबोटिक्स इन फुटबॉल का ग्रेंड प्राइज चाता है येस, येस, रोबोट्स इन फुटबॉल के बारे में बताओ दरअसल शरीर से रोबोट्स मेरी एक हूबहू नकल है वो उस रोबोटिक बुद्धु को कैसे ही नाम दे सकते हैं वो तो सिर्फ एक बेकार नकल है तो ये फुटबॉल कैसा खेलता है मुझे नहीं पता प्रोफेसर कहते हैं कि रोबोट्स के खेलना बहुत खतरनाक हो सकता है क्योंकि वो बना है स्टील और हाइड्रालिक से वागई तो ये स्ट्रारिक लैंड में क्या काम करेगा क्या क्रक्ता स्ट्राइक लैंड में स्ट्राइक ऊगज घर है सुपर लीक की सबसे महान टीम का ट्बॉग का alone गया तोrov, तुम्हाते बताब आपसे कों जीतेगा सूपर स्ट्राइक आस या क्या काली मेरे ख्याल से अगले गे में सूपा स्ट्राइकास की ही जीत होगी ओ अच्छा ब्लॉक अभी मुझे पूरी तरह से ब्रजलोविन भाशन नहीं आती है पर अगर मेरी मानो तो लीना मुझे बस एगोल करना होगा और बाकी का काम ब्लॉक संभाल लेगा अगर मैं ब्लॉक को सब संभालने दूँगा तब ना ब्लॉक को कोपी करो ब्लॉक जो ब्लॉक जो अब बस मुझे कोई रास्ता निकालना है तुम्हारे प्रोसेसर को उस बेकार टिन के टिबे में डालने का रुक जाओ रोबोटिक्स का पहला नियम पानी मना है पानी तुम्हारा सिस्टम खराब कर देगा पर तुमने मुझे एक आइडिया दे दिया है वो टेक्नॉलोजी तो हमने पहले ही इन्वेंट कर ली थी अब देखते हैं उस पर और काम चल रहा है आप पता नहीं क्या होगा अपनी, रोब रोबोग को या समानी का हो जाँ, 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 जाँ ख़बर है कि रोबोटेक्स और फुटबॉल एक्जबिट को सारे रोबोट्स के साथ ही बन कर दिया गया है नहीं, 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 उसने तो अब तक ना कुछ देखा था, ना ही किया था प्रॉफिसर, वो सच में बड़ा ही कमाल का रोबोट ब्लॉक था अगर देखा जाए तो मुझ जैसे अच्छा दिखने वाला रोबोट बनाना वैसे भी बहुत मुश्किल होता बहुत गलत हुआ स्मागल फ्लेर सारे रोबोट पार्च हटा दो, एंटिन के टिब्बों को कबार खाने भेज़ दो येस, बात बन गई और जब तक सूपर स्ट्राइकल्स को ऐसास होगा कि वो एक रोबोट के साथ खेल रहे हैं, उनकी आधी टीम सखमी हो चुकी होगी चलो अब रोबोटिक्स एग्जेबिट को भूल जाते हैं, ठीक है? मैं नहीं चाहता इससे हमारे टेक्निकाली वाले गेम पर असर हो अब काम शुरू करो ये क्या फाइटर? मेरी तैयारी पूरी तरह से दिमागी होगी कोच, मुझे ये याद दिलाकर कि मैं कितना कमाल का हूँ हे ब्लॉक, मेरे ख्याल से मेरी सबसे अच्छी प्राक्टिस होगी, दुनिया के सबसे अच्छे डिफेंडर के सामने खेल कर ब्लॉक, तुम तो मेरा पैर तोड़ने वाले थे, तुम्हे हुआ क्या है, तुम अलग लग रहे हो, मैं वहार ट्रीनिंग करता हूँ जिससे मुझे हॉस्पिटल न जाना पड़े सूपा स्ट्राइकार्ज रोब्लॉक से जखमी होने के लिए बहुत ही तेज और काबिल हैं, पर मेरे प्लेयर्ज नहीं जॉन जे जॉनसन जुनिया हाई टोनी मैंने तुम्हारे लिए एक स्ट्राटेजी तैयार की है वो क्या है? भागना उसमें क्या? फुटबॉल खिलते वक्त हम चलते थोड़ी ना है उनका मतलब है अच्छी तरह भागना मैं चाहता हूँ तुम भागते हुए ब्लॉक के सामने जाओ, जॉन जे जॉनसन जुनिया क्या? इसमें खत्रा नहीं होगा? फील्ड पर रोब्लॉक होगा तो सूपा स्ट्राइकर्स को मिलते जाएंगे कार्ड्स और टेक्निकाली को मिलेंगी पेनल्टी गिक्स मैं हूँ रोब्लॉक, मतलब रुबोट ब्लॉक, अब देखो कैसा कमाल होने वाला है स्ट्राइकर लाइड में स्वागत है जो घर है सूपर लीग ट्रोफी का अब अपना टूर शुरू करते हैं थीक है बॉइस आज के लिए तना काफी है अब ब्लॉक बनो तुम्हें क्या हुआ है तुम अलग लग रहे हो हे ब्लॉक आ रहे हो शुरू रीलाट हाँ ब्लॉक को कुछ हुआ है उसका खेल अजीब है बोली अजीब है वैसे शेक मेरे दोस्त ऐसा कह रहे हो जैसे तुम ब्रिजलोविया उनके एक्सपोर्ट हो हाँ दोस्त तुम तो सेख रहे हो ना कसर्ट टेप्स हाँ ब्रिजलोविया की लेटस्ट टेक्नोलोजी तो अब तुम यह पहो गर्बल जग्ट ग्लार्ग बजर्ग हाँ मुझे याता है अब कहो जग मगर्ब ब्लाडल स्टाडल ड्राडल है ठीक है टेप छे हाँ अजीब है छे से नौके टेप कहा है क्या तुम तयार हो ब्रिजलोवियन सीखने के आखरी लेवल के लिए चलो शुरू करें रॉरल क्लाड जुजांगल क्राप ब्लुचराज बरकल पता है मेरी ब्रिजलोवियन खराब नहीं है तो फिर ब्लॉक को क्या हुआ है अब आगे आप टेप्स स्ट्राइका लेंड में सिखाया जाता है कभी हार ना मानना स्ट्राइका लेंड में मैच का दिन आ गया है आप चाहे जहां भी हो जो भी कर रहे हो पुटबॉल के लिए थोड़ा सा वक्त निका ली सकते हो सुपर स्ट्राइकास काफी अच्छे पॉम में है पच्चक्ति चिपर्सन भी तैयारी के साथ आया है ब्लॉक को आज बहुत ही अच्छा खेला होगा बाग वो तो खेलेगा ही प्रेंडा वो भरोसे मन है हमेशा सुपर स्ट्राइकास की मदद के लिए हाजिर रहता है तुमसे बात करनी है जर्गल फरबल गरब राजल गूल्लोक गूल फरबूंबल कह रहा है कि हाली में इस पर काफी प्रेशर रहा है वाँ शेक तुम्हारी ब्रिजलोवियन वाकी सुदर गई है दोस्ताव बिल्कुल सही का ब्लॉक मुझे पता है कुछ हुआ है तुम्हारा गेम तुम्हारी ब्रिजलोवियन लगता है जैसे तुम कोई और ही हो क्रूसर ब्लॉकर राप्जिकूल क्या कहा तुम्हें ब्रिजलोवियन सीखने की जरूरत क्यों पड़ी क्योंकि तुम ब्लॉक नहीं हो तुम रोब्लॉक हो तुम बाहर नहीं जा सकते तुम खेल नहीं सकते तुम सबको चोट पहुचाओगे रोब्लॉक मेरी बात फ्रोओ प्लीज टूर के दौरान अप्टी चीजों का ध्यान रखना ना भूले और आप आ रहा है पिछले हफ्टी का मैन आफ दो मैच ब्लॉक वो एक मशीन है ब्रेंड़ा मशीन कहा है मुझे तो लगा था दोनों तरफ से सब चर्चे खिलाडी खेलेंगे क्लाउज थैयार हो जाओ इगल आई ग्रेज शेक को ले आओ मुझे क्या करना है सीधे ब्लॉक की और भागना है और गेम शुरू हो गया क्या बात है दोनों ही टीम बहुत ही अच्छा खेल रही है कोई भी बॉल को दूसरे के पाले में जाने नहीं देना चाहता कुछ टेकाली वाली ब्लॉक का सामना करने के लिए कम से कम अपने नॉबर वान स्ट्राइकर तो भीज देते ब्लॉक तो ऐसा नहीं था मेरा मतलब वो क्या था ऐसे थोड़ी ना खेला जाता है ठीक से खेलो ब्लॉक ऐसा फिर से किया तो तुमें कार्ड मिल जाएगा शेक शेक कुछ समझ नहीं आ रहा वो कहां चला गया आप्राप्रा अच्छा डिफेंस आप्राप्रा अच्छा डिफेंस आज का खेल देकर मुझे यकीन ही नहीं हो रहा लॉक एक इमांदार खिलाडी से एक भयाना कात्रंक बन गया है रफी ने अपनी जेब में हाथ डाला और उसे मिला यलो कार्ड वो अपनी सालों की रेपिटिशन बस एक ही गेम में बिकाड रहा है बीज दूर मच जाएए क्या किसी को रेस्टरूम जा रहा है? सीडियों से सीधे जाएए फिर लेफ्ट फिर राइट फिर से राइट और फिर सीधा अब आगे आएगा स्ट्राइडर लैंड स्पा है ना ये असली लक्जिरी चलो दोस्तों सबी अच्छी चीजों का अंतो होता ही है आपको और देखना है? आएए हमारे स्कबाल के टूर के आखरे हिस्ते में और इस डिपेंडर के लिए मामला और भी कर गया है टेक्निकाली को मिली पैनल्टी ब्लॉक को चल्द ही ठीक से खेलना होगा वरना उसे निकाल दिया जाएगा अपने सीब बैल्स बागलो क्योंकि हमारे टूर का आखरी स्टॉप है स्ट्राइक अलेंड गराज लो हो गई च्रुआत प्रेंडा टेक्निकाली ने पहला गोल बना लिया और इसकी जिम्मिदार है ब्लॉक की बेहती खराब परफॉर्मेंस किसने सोचा था ऐसा होगा पहले हमारा स्ट्राइकर गाइब हुआ अब एक डिफेंडर है जिसका दिमाग गाइब हो गया है शो शेक किसी को पता ना चले मैं यहां अंदर हूँ वो ब्लॉक नहीं है हाँ और मैं हमेशा लॉकर्स में छिपे लोगों की बात मानता हूँ उसी ने मुझे यहां डाला अगर उससे पता चला तुम सक जान गए तो तुम्हें भी डाल देगा तुम कैसे भी उसे यहां से भेज़ लो ब्लॉक आखिर तुम्हें हो क्या गया है मुझे पता है क्या कहा ब्लॉक को नहाने के लिए जाना है है ना ब्लॉक वैसे तुम कबसे ब्रिजलोवियन बोलने लगे मैं तो नाइट क्लासेज जा रहा हूँ वो ब्लॉक नहीं है वो रो ब्लॉक है क्या तेरे हैं तुम वो खतरनाक टैकलिंग अजीब सी भाशा अकड़ भरी चाल चलो अभी पता चल जाएगा ना सही हूँ या गलत वो कैसे शेक रोबोर्ट्स नहाते नहीं है तो अगर वो रो ब्लॉक है तो फिर ब्लॉक कहा है सूपर स्ट्राइका सबसे बहतरीन गार यहीं चलाते हैं लो वो रहा हमारा टूर गाइड किसी ने रोबोर्ट्स के प्रोसेसर्स को बदल दिया है शेक तुम सही थे दोस्त पर ब्लॉक कहा है यह कह रहा हमें सेकंड हाफ के लिए जाना चाहिए वरना हमें हार माननी पड़ेगी फिक्र मत करो यह उसे संभाल लेगा अब हम उसका और इंतजार नहीं कर सकते हैं उन्होंने उसे बदला नहीं लगता है तुम्हारा काम अभी पूरा नहीं हुआ जॉन जे जॉनसन जुनिया ब्लॉक तुमने कर दिया शायद सेकंड राफ शुरू होने जा रहा है और सूपर स्ट्राइकर्स को बहुत ज्यादा करते ला होगा वैसे कोच को ब्लॉक के बदले किसी और को भेज़ता चाहिए था वही तो उन्हें हरा रहा है लगता है ब्लॉक का जॉन जे जॉनसन जुनियर को पूरी देर सक्वी करते ही रहेगा और फिर उसे जरूर मिलेगा एक रेड कार्ड ये हुई ना बाग ये है असली ब्लॉक जानदार शानदार इमानदार मैं ज्यादा ही होश यार हूँ मेरा इन्वेंशन तो लीक के सबसे अच्छे डिफेंडर जैसा खेलना सी गया सॉरी टोनी तुम गरत हो कोई भी ब्लॉक की तरह नहीं खेल सकता ब्लॉडल जोटल ग्राब ब्लॉक जोगल नहीं नहीं ग्राब ब्लॉक ने पास किया कैट्टन रास्टा को और जोग की पहरें की और फाइकर ने किया बोल एक और बोल वाव यहीं के रुख बता है परस्टाप में प्लॉक को जोगी तक्रीफ थी वो अब जाच चुकी है क्या पाथ है दोस और तुम्हारा वो डरावन ट्विंग कहा है मैं किनारे पर लटक रहा था रोब्लॉक मुझे गिराने ही वाला था कि तभी अचानक मुझे कुछ याद आया मेरा नया रुबोट दोस्त और शुरू करते हैं हमारे टूर का आखरी हिस्सा तड़ा प्रोफेसर को मुझे जैसा दिखने वाला रोबोट बनाना चाहिए पर कहीं ऐसा तो नहीं कि हम सब भी रोबोर्ट ही हैं इनल